ये जिराफ जैसे ही सोकर उठता है इसका गर्दन ही मुड़ गया था ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था फिर अपने गर्दन को एक रसी पर रख लेता है लेकिन रसी ही तूट जाता है फिर एक पत्थर में रसी को बात देता है और पत्थर को लांग से मार देता है तो पत्थर के साथ भसीर कर जाने लगता है फिर गर्दन सीधा हो जाता है लेकिन उसके उपर से पत्थर गिरता है तो गर्दन चप्रा हो जाता है पेर में गर्दन को फसा कर सीधा करने की कोसिस करता है तो नीचे गिर जाता है और उसका पैर भी छोटा हो जाता है फिर फूल के पास था तो जोर से छेकता है तो गर्दन बहुत ही लंबा हो जाता है पीछे जाता है तो जोर से काटा लगता है तो पेर सिधा हो जाता है उसके बाद गर्दन भी सिधा हो जाता है